हलो दोस्तो एक बार फिर साब का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल इशान मोबाइल गुरू पर दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपका मोबाइल फोन पानी में गिर जाता है और आपका फोन अभी वारेंटी में है और आप उसको सर्विस सेंटर लेकर जाते हो जैसे ही सर्विस सेंटर वाला टेक्निसेन आपके फोन को खोलता है तो उसको पता चल जाता है कि आपका फोन वाटर डेमेज यानि पानी में गिरा हुआ है अब सवाल यह उठता है कि उसको कैसे पता चलागी आपका फॉन वाटर डेमेज है तो आज की इस वीडियो में हम इसके बारे में ही बात करने वाले हैं सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब चैनल इशान मॉबाइल गुरू को और बैल आइकन के उपर क्लिक करना ना बोले दोस्तों जब आप किसी भी कमपनी का मॉबाइल खरीते हैं तो कमपनी वाले मॉबाइल के सर्किट पर और बैटरी के उपर एक खास थरीके का सफेर पेपर यानि इस्टिकर लगाते हैं जो की राउंड या स्क्वाईर शेप में होता है जिसको हम लिटमस पेपर बोलते हैं लिटमस पेपर को एक खास गेमिकल डाल कर बनाया जाता है जिससे कि जब वह सफेर पेपर पानी की समपर्क में आता है तो उसका रंग बदल कर लाल हो जाता है यहें एक तरहा का water damage indicator होता है जिसको हर company अपने mobile और battery पर लगाते है और कोई भी company water damage phone की guarantee या warranty नहीं देती है तो इसी चीज की पहचान के लिए हर mobile और battery पर litmus paper लगाया जाता है को सबक्ता है झाल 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 उम्मीदे दोस्तो आप लोग समझ ही गए होंगे कि आपके मबाईल और बैटरी पर इस तरह के राउंड इस्तिकर क्यो लगे होते हैं और इनका क्या मतलब होता है अगर दोस्तो हमारे वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंड कीजिए, सेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा बहुत बहुत शुक्रिया